आई दोस्तों राम राम कैसे हैं आप लोग आप लोग अच्छे होंगे मैं आज आपको दिखाने वाली हूँ दोस्तों कि मैं वीडियो को सूट कैसे करती हूँ मैं कहां पर रखकर मेरे पास कोई इस्टेंड नहीं है तो दोस्तों चलिए मैं आपको दिखाती हूँ ये है वो वीडियो बनाती हूं यह मोबाइल को ऐसा खड़ा करके और एक जगा दुसरी भी है मैं आपको वहां भी दिखाती हूं किचन में भी मैं कैसे सूट करती हूं दोस्तों यह हमारा मिक्सर और मिक्सर के पास मोबाइल को ऐसे खड़ा रख देते हैं ऐसे मोबाइल को खड़ा रख करके और मैं वीडियो को सूट करती हूं किचन में भी कुछ काम करते रहती हूं तो मैं ऐसे ही सूट करती हूं दोस्तों मेरे पास कोई भी वीडियो सूट करने के लिए कोई भी अभी तक मैंने कोई भी स्टेंड नहीं लिया है कुछ भी नहीं ह दोस्तों बस ऐसे ही मैं वीडियो सूट करके अपलोड कर देती हूं और आप लोगों का काफी अच्छा प्यार मिल रहा है थाइंक्यू सो मच आप लोगों को दोस्तों ऐसी सपोर्ट करिए मैं आगे बढ़ जाओं और लोग जो बोल रहे हैं उनकी बातों को हम दोस्तों मुझे कुछ कर दिखाना है और उन लोगों को दिखाना है जो लोग मुझे दहज के खातीर आज इतने प्रॉब्लम में डाल दिये हैं और जिनकी फैमिली मेरे खिलाब जाकर के मुझे गाली गलोच करती थी मार पीट मैं कुछ ऐसा लाइप में कर जाना चाहती हूं कि ऐसा एक हर एक लड़की के साथ ना हो ऐसा मैं सोचती हूं कि हर एक लड़की खुद को मजबूत बनाए मेरे जैसा और मैंने जैसे दस साल अपने लाइप में कश्ट जहला है दोस्तों वैसा किसी के लाइप में प्रॉब्लम ना हो तो मैं उन बहनों से उन बेटियों से एक मैसेज उनको देना चाहती हूं कि सब लोग अपने लाइप में कुछ ना कुछ करो बहनों क्योंकि हम जिस समाज में रहते हैं वहां लोग जब साधी करके ले कर जाते हैं तो वह एक बहु बोलकर ले जाते हैं बेटी बोलकर ले जाते हैं और वहां ले जाने के बाद हम हमारे साथ गलत करते हैं ऐसा मारपीट करते हैं ऐसा हमें तकलीफ देते हैं दोस्तों कि हमसे सहन नहीं होता है इसलिए लाइफ में आप लोग भी अपने कुछ पढ़ाई लिखाई करो बहनों भाईयों और आगे बढ़ो और किसी को कभी तकलीफ मत दो अच्छे से प्यार से रहो सब लोग मिल कर रहो लाइफ में पैसा कमाओ पैसे की एहमियत को समझो पैसा कितने मिनास से कमाया जाता है दोस्तों चलिए इसी मैसेज के साथ में आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ तब तक के मेरे भाईयों को जैसरी राम और मेरी माताओं को चरणस पर छोटे भाईयों को बहुत बहुत प्यार सभी लोग ने आप लोग ने बहुत सपोर्ट किया और कर भी रहे हैं उमीद करती हूँ आगे भी करेंगे और मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ करके ये प्रूब उन मेरे ससुराल वालों को जिनने मुझे बहुत तकलीफ दिया है उनको मैं ये कर दिखाऊंगी वो जो ताना मारते थे मुझे कि तुम खा कर दिखाओ जी कर दिखाओ रहकर दिखाओ कुछ कर के दिखाओ तब मैं जानू तुम्हारे में इतना दम नहीं है दोस्तों एक ल